नमस्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों मैं जानता हूँ कि आप पेशे के लिए तडप रहे हो आपकी जुनकाल में पेशों की जरुद बढ़ गई है आपकी जुनकाल में मुझ्जिबत बढ़ी आई है और पेशे कम पड़ गए हैं जिया दोसों तो दोसों आप शिवी को बता दे कि आज की इस वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यांश देखिएगा दोसों आपको बता दें कि पेशा शमाल नहीं पाओगी यूँ कहें पेशों में आप डूब जाएगी दोसों इतना पेशा आएगा कि पूरा जिवन इधर का उधर हो जाएगा खाईश लेकर उचाई का शफर आपका बन जाएगा जिया दोसों लें दोसों यक्ष में आप इस बात को सोचेंगे कि पेशों की दिकत आखिर कीश को नहीं है जी अ दोसों पेशों की दिकत सबको है लेकिन दोसों सब में और आपमें बहुत यदा फ़र्क है और यह फर्क को आप तभी शुच पाएंगे जब आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे जिया दोस्व क्यों दोस्व इस वीडियो में हम आपके जुनकाल की शबशे बड़े मुलमंतर आपको देने वाले हैं तक दोस्व आंकशन कि आपके जुनकाल में होना बहुत यहां हुआ ल хозя, दोस्व अकशर के जुनकल में हीशा होइए शावात नहीं कि पेश्याध आपकी पास नहीं आयाथा यह शांत होता है तो दूसरी शम्रीए अपके अर यहां करें के फिर हिर नियुद दॉसरोचास सब्सक्राइब कर अंतर दख देखिएगा तभी दोस्तों आपको इस बात का पता चलेगा कि आखर यह वीडियो आपकी जुनका लिए लिए कितना अवश्यक है उसे पहले दोस्तों सरपर्तम जो भी बगवान शुन देप के सच्चे वक्त वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को ए अनंद की अनुभुती भी है और पिछली शमय अपने दुख भी देखा है लेकिन दोस्तों आप शुब बता दे कि पिछली शमय में जो भी आपकी उम्मीद थी वह पूरा नहीं हुआ है आप शुब बता दे कि आप अपने दिनों दिमाग पर यहां उम्मीद लगाई बहुती बहत्तिन होगा और पेशे आपके पास जरूर आएंगे जिन पेशों के लिए अब इस वक्त तडप रहे हैं एक शमय वह पेशों आपके भी पास जरूर आएगा जिया दोस्तों इसी चीज़ें आपके मन में चलती है और आपकी दिन के लिए बहुत ज़्यादा मे क्यों नहीं हो दोस्तों आप हर शमय शाओ का शमधान अपने मुश्कुराइट करते हैं हमेशा अपने चेहरे पर आप मुश्कुराइट बना कर रखते हैं जया दोस्तों और यह आपके लिए शब्से बड़ी खुबी होती है जो कि आपके भागी को भी चमकाता है और आप जो होते हैं अपने दुखों को किशी की सामने व्यक्त ही नहीं करते हैं जिनसे श्रावनेवालों को किशी परकार की खुशी हो यह दोस्तों अपने शबी दुखों को आप अंदर ही दबा कर रखते हैं और चेहरे पर जो मुश्कुराइट रखते हैं इनकी वज़शी दु बनने की आपके अंदर अन्यक तमनाई होती है, आपके मन में कुछ ऐसे भी ख्वाइश होती है, कुछ ऐसे भी जज़बा होता है, कि आप अपने जिवन में आपका जो भी मनपशंद कार है, मनपशंद गाड़ी है, घर है, बंगला है, या फिर बच्चों की परवरिश है, दोस्तों आप उन्हें प्राप्त कर सकें, उन्हें हर चीज़ सुप को दे शकें, अपने मनपशंद चीज़ों को आप खरिश सकें, जे दोस्तों, और आप उन शबी के लिए एक अलगी लेवल पर जाना चाहते हैं, अपने शमाज में हर छेतरों में आप शब से कुछ अलग करना चाहते हैं, आपकी ख्वाइश दूसरों से अलग होती है, उसे प्राप्त करने के लिए आप जीतोर मेहनत भी करते हैं, लेकि जो भी आपके जुनकाल में आपका जो करतब है, उन्हें मद्य नज़र रखते हुए दोस्तों, आप अपने अर्मानों का गला दवा लेते हैं, यूँ कहें अपने ख्वाहिश को आप छोड़ देते हैं, और दोस्तों, शमने वाले के ख्वाहिश पर आप ध्यान देते हैं जो भी आपके जुनकाल के घर परिवार के शतष हैं, उनके महत्पन जमेदारियों को लेकर आप पीछे हड़ जाते हैं, कि नहीं हमें यहाँ कारे छोड़ दिने चाहिए, और ये शमे में शमे की भी आपको मार पड़ता है, आप देखते हैं कि जब आपकी बुरी पस्तित चर रही होती है, तो दोस्तों आपको नुक्षान ज़्यादा ही हो जाता है, लेकिन दोस्तों आप शभी को बता दें, कि आप यह बात जानते हैं, कि जिस्तिती में आप अभी हैं, जो भी पस्तिती का शमन आप अभी कर रहे हैं, वो आपका मंजिल नहीं है, आप अपने ज यहां सुझता है जितना आप मेहनत करते हैं दोस्तों लेकिन आपको बता दें कि आपके जुनकाल में पेशों को लेकर जुद तंगी है कुछ जाला ही यह बढ़ गया है पिछले शमय के दौरान आपके पास पेशे आते ते रहते थे घर परवार अच्छा भी चलता था लेकि कि दोस्तों कुछ ही महिनों शिया आपकी जुनकाल में कुछ ही शालों शिया आपकी जुनकाल में शमय आ गया है कि पेशों की जो अर्तिक दंग्या वह बढ़ गई है महंगाई के शाथ सब्सकारी इस्तियां उत्पन हो रही है वह भी पेशों को लेकर आपका पर्याश सबसे पहले मांग होती है आप कोई भी हैं इतने बड़े इंशान क्यों नहों सबसे पहले पेशे से ही लोग बात करते हैं फिर आक्शे बात करते हैं इसको बना तो सबस्कों बता दें कि आपके जुनकाल में और भी अशी घटनाए घटित हो रही है जो कि आपको सोचने पर कभी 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 मजबूर कर देती है कि दोसों आप इतने जुनकाल में मेहनत करते ही आप इतने जए ज़्दनाए घटनाए घटी होती है कभी कि ऑप अपने पूरूश हमको यादकर चुने बहुते जदा अभी भी दुखी होते ही कभी दोस्वेBlack confrontation को याद करे Qiu अदे बैट कि इस महिने के बाद आपके जुनकाल में करहों की चाल बदर रही है शनी, शुक्र और गुरु की जो इस्तिती होगी आपके लिए आपके लाग करम को दक्षा रहे हैं और भगवान शुन्देप तो न्याय की देवता है जें दोस्तों वे आपके इस शात कभी भी अन्याय नहीं होने देंगे इस बात पर आप विश्वास रखिए आप शुबी को बता दें कि भले ही लोग भगवान शुन्देप के नाम शुनते ही डर जाते हैं लेकिन दोस्तों जिनके भी मन में कोई छल नहीं होता निस्चल भाव निस्चल स्वार्थ का विक्ति कभी भी इस शुब बातों से नहीं डरते हैं कि भगवान शुन्देप कुरूर देवता है दोस्तों आपको बता दे कि भगवान शुन्देप भले ही शत्रुग गरह में आते हैं लेकिन आप शुम को बतादे कि ये देवताओं की राजा भी कहलाते हैं, नियाई के धियुश कहलाते हैं और शबी जातकों के उपर यहा नियाई का तीर शोड़ते हैं जी या दोसुं और आप शबी की जुनकाल में भी अब आपको नियाई मिलने वाले हैं, पिछले शुमे क की जो भी मेहनथ है उनका प्रिणाम अब आपको बहुत ज़लत प्राप्त tałने वाले हैं यह दोस्कों आपको बातए की गर्णों की चाल में परिवर्तन आपके कुन्डली में भी बहुत यह अच्छा बदलाव तो यह भागया अब आपको बदल जाएगा जो शमशयां का शामना कर रहे हैं तो भागया बदलने की कारण आप शुब की जुनकाल में बहुत शारी प्रिवर्टन होने वादय हैं जैसे कि दो शुब से पहले जुनका को भी करना चाहिए जो कि दोसों आगे वीडियो में बात करने वाले हैं दोसों इन बातों को भी आप ध्यांस जुने चेंदोसों हम आप शुकू बता दें कि अब आपकी जुनकाल में केरियर की छेतर में जो भी आपकी रुकाउटें बढ़ रही थी जिनमें आपको अचान हुए थे जिए दोसों शाथ हिसा दोस्तों आपको बताते कि घर परिवाल का महौल भी जो पिछले शुमें बहुत भी बुरा चरह था दोस्तों अब धेरी धेरे श्माफ्त होने वाले हैं आप शुकू बता दें कि पिछले शुमें में आपके शाथ कुछ लोगों अन्याई किया है लेकि दोस्तों आपको बता हैं पहले की भगवान शुनदेव हैं वह अन्याई को कभी भी शेहन नहीं करते हैं उन्हें शुमें दूर होने वाले हैं और यूनकाल आपका बहुत थी शुक्च और शुनहरा बनने वाला है जे दोसुं इन ये चिर हम आपको कोई भी गलती भी नहीं करना है, अब आपको हर शमय में हर पस्तिती में अपने कदम को फूक फूक हो रखना है, ज्ये दोसुं, तो कि बागावन शन्डीप, आपके जुनकाल्य को आपकी जुनकाल की इस शारी शमयश्याओं का यूं कहत अ योग य स्टियर्ग आपको हर चीज मिलेगा जह दोस्तों प Ок度 के इनगा जो भी आपकी नौक प AllMusic सब्सक्राइकी सब्सक्राइब बच्ची के और शे आपको कुछ ऐसा नया चीज देखन को मिल सकता है जो कि आपके मन को बहुत इजाब पर फुलिद करेगा हम आप शेवी को बता दें कि दोस्तों जिस बुरे वक्त में आपने सबी का शाथ दिया था और उन लोगों ने आपका शाथ नहीं दिया था तो दोस्तों अब वक्त आ गया है कि फिर शे, उन लोगों शे आपकी मुलकात होने वाली है लेकिन दोस्तों, हमाब शेवी को बता दी कि दो बारा, जिन लोगों ने आपको धोगा दिया है वह गलती करता है वह आपको धोखा देता है तुने माप करके एक बार अच्छे इंसान बन जाओ शमाज की निजरों में लेकिन दोबारा उन पर विश्वास करना तुमारा शबसी बड़ा बेवकूपी होगा जी अदोसों तो दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है कि जो विवक्ति आपको दोका दे चुके हैं उन पर आख मुंद कर यूँ कहें तो उनके शाथ रहने की भी आप कोई जरुत नहीं है क्यों दोस्तों जो शाप होते हैं वो कभी भी अमरित नहीं उ दोस्तों आप जुनकाल में और बात बता दें कि अब शे अपने जुनकाल में आप एक चीज का और ध्यान रखें कि पेशों को लेकर जो भी फिचुलकर्ची आप किये थे दोस्तों अब उनको बिल्कुल भी नहीं दोहराना है जहां पर आपको पेशों की जरुत लगे वह ने आउसकताओं को इज़्जत करते हो उशी परकार तुम मुझे भी इज़्जत करो मैं कभी भी तुमें निराश नहीं होने दूंगी मिकभी तुम्हें शवी के शामने लजजित नहीं होने दूंगा ज दोस्तों आशे ही अपने जुनकाल में आप इन बातों का भी धान पेशों को देखते हुए ही पेशों का निविष्ट करें दोस्तों को देख कर पैशों को देखा देकी में पैशे को फर्च के जीवन में और आपकी जून में बिलकुलada फश्रफ के उनका उनका चल चल चलिटों में जमीन आश्मान है कभी उनको मत दखेगा आप हमेश्वाइश्य अपने उनकाल की जरुत को देखिए गा जिस चीजी के आपको जरुत है कि अपने ने दर्शक को देयान लहां परजो यह महीं जो भींचराइब की जो को дोस्तों पर याद कशब्राइब करके उफिर्ञा है तो इसके याद रखें पिछले श्रुमे याद करते हैं तो आपको परस्ताबा होता है जे वाट है इन्हें आप बहुती मुल्यवान होता है जो व्यक्ति शमे का शही से शदिप्योग करता है तो दोसों वह चोटी शे उमर में भी बड़ी शफलदाओं का अच्छल कर लेकता है लेकिन दोसों जो व्यक्ति शमे का मोल नहीं जानता जो व्यक्ति शमे को यूँ ही बरवात कर देता है खेलने ये में तहले में और कशोप्र की व्यर्थिक कारियों में तो दोसु हुआ उनकी जूनकाल में उनके उमर्म भड़ती हैं नेकिन ऑरती सटी अच्छी नहीं होती वों कामयापर उन्हें प्राप्त न होता जो उने मिलना चाहीए तो ओस्ट अभुश्यम्ण जुनकाल में इन बातों का भी ध्यान रखे यह दोसों इने डिऔर सब्डूर अपकी स्व बाते हैं ये शबी बात आपके पेशूंसे ही जुड़ी होती है। जुद्वारांद आपको पताएथी कि पेशों से जुड़ी एक बहुत अच्या उपाए है। निट्य आपको अपने जुनकाल में याद रखना है उपाय करना है लो कि आठीय करने हैं सी आफेosse hai मंत्र करने में और भाग का भी आपको पूरा श्रयोग मिलेगा तो दोसों इसमा चाहिक wonよね ध्यान से सुनें तो आई दोस्तों बात करते हीं दोस्तों माव शूब बता दें कि गरोशे बियुने बरकार की बिमारी में उत्वन होती है ज्यतों सोगर आपके ब्रहस्पती खराब हो जाए तो पेट की गैश और फिपड़ी की श्मस्या हो जाती है शूर एकर खराब हो जा है तो दिल और आख की कमजोरी होती है अगर शुकर खराब है तो तुवाचा दाद खुजली का रोग होता है मंगल अगर खराब हो जाए तो रक्त और पेट श्मंदी बिमारी नाशूर जीकर फोड़ा होना बुद अगर खराब हो जाए तो दोस्तों सेचक नारियों की अगर मंगल खराब हो तो दोस्तों कभी भी आप कुरोध न करें क्रोज से ही मंगल खराब होता है जूट बोलने से आपका बुद्ध खराब होता है बड़ों का शमान नो करने से गुरु खराब हो जाता है पत्नी या प्रिस्तरी का शमान नो करने से सुक्र खराब होता है आलश करने से सनी खराब हो जाता है और चुगली करने से राहु खरा पिछे करके भी उन उन्हों को देखशक्ते हैं कि कौन से चीज फुर के लिए खराब है और कौन छीज सूर के लिए अच्छा चीज है तो दो सब्सक्राइब कर लें धनिवाराद आपका दिन शुबर रहे